Hello everyone, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज का ये वीडियो हमारे यूपी पॉलिटेक्निक कर रहे डियर स्टूडेंट्स के लिए स्कॉलरशिप को लेकर के एक रिमाइंडर है। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में स्कॉलरशिप से लेकर के आपके माइंड में जो डाउट्स हैं उनके बारे में आप लोगों के साथ हम डिस्कस करने वाले हैं। डियर स्टूडेंट्स, स्कॉलरशिप से रिलेटेड अभी मैंने एक वीडियो प्रोवाइड कराया था, उसमें आप लोगों के बहुत सारे कॉमेंट्स आए थे। उन कॉमेंट्स में से कुछ कॉमेंट्स ऐसे थे जिनका रिस्पांस देना जरूरी है, इसलिए आज के इस वीडियो के माध्यम से स्कॉलरशिप से रिलेटेड जितने भी आपके डाउट्स हैं उनको मैं क्लियर करने वाला हूं कि अगर आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं तो आपके माइंड में स्कॉलरशिप से लेकर के कोई भी डाउट होगा तो उसका समाधान 100% हो जाएगा। डियर स्टूडेंट्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से ये कहना चाहूँगा कि अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपके अपने चैनल इसी DD Mathematical Solution पर अप्लाइड मैथ फर्स्ट की क्लास शाम को छः बजे और अप्लाइड मैथ थर्ड की क्लास शाम को आठ बजे लगातार चल रही है और वो निःशुल्क क्लास है, फ्री क्लास है, आप उसका फायदा जरूर से जरूर उठाइए। डियर स्टूडेंट्स, स्कॉलरशिप का फॉर्म कब भरा जाए? तो डियर स्टूडेंट्स, स्कॉलरशिप का फॉर्म आप सभी लोग अब भर दीजिए, अब लेट मत करिए। कई सारे स्टूडेंट्स क्या होते हैं, डेट बढ़ने का इंतजार करते हैं, सर लास्ट डेट क्या है बता दीजिए। मैं आपसे कहता हूं कि मैं आपको लास्ट डेट नहीं बताऊंगा। अगर आपके डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर हो चुके हैं तो उसको आज ही आप ऑनलाइन करा करके कॉलेज में बात करके वहां पर ले जा करके सबमिट कर दीजिए। और जो स्टूडेंट्स, जितने भी स्टूडेंट्स हमारे एडमिशन ले चुके हैं वो लोग अपना फॉर्म ऑनलाइन करा सकते हैं। आपके कॉलेज से कोई नोटिस है या नहीं, अगर नहीं है तो एक बार जाकर के आप कॉलेज में मिल लीजिए। अगर आपका कॉलेज कहता नहीं एक हफ्ते बाद आप भरिएगा, तब आप अपनी तरफ से निश्चिंत हो गए हैं। कुल मिलाकर के डियर स्टूडेंट्स, आपको वहां पर क्या करना है कि संपर्क करते रहना है, क्योंकि वो स्कॉलरशिप आपकी है, वो आपकी हेल्प के लिए मिल रही है, वो आपको नहीं मिलेगी तो उससे किसी का नुकसान नहीं होगा, उससे आपकी पढ़ाई में दिक्कत नहीं होगी, इसलिए उस पर उतना ज़्यादा फोकस कोई नहीं करेगा जितना आपको करने की आवश्यकता है। आइए dear students, first of all हम ऐसे स्टूडेंट्स की बात करते हैं जिनकी फर्स्ट ईयर में स्कॉलरशिप आई थी। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, कंप्लीट देखिएगा, आपके माइंड के सारे डाउट्स स्कॉलरशिप से लेकर के जो कुछ भी हैं वो समाप्त हो जाएंगे। आज पहले हम बात करते हैं उन सारे स्टूडेंट्स की जिनकी फर्स्ट ईयर में स्कॉलरशिप आई थी और अभी वो थर्ड सेमेस्टर के स्टूडेंट्स अर्थात सेकेंड ईयर में वो जा चुके हैं, उन्हें क्या करना चाहिए। डियर स्टूडेंट्स, अगर आपके फर्स्ट ईयर में स्कॉलरशिप आई थी तो आपको बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप सिंपल से कैफे पे जाइए, अपने उस फॉर्म को रिन्यूअल कर दीजिए। उस फॉर्म को क्या करिए, रिन्यूअल कर दीजिए। रिन्यूअल करने के बाद उसकी आप पीडीएफ निकालिए, फोटो स्टेट लगाइए, उसके साथ अपना डॉक्यूमेंट लगा करके कॉलेज में सबमिट कर दीजिए। बाकी कॉलेज कब से सबमिट करना स्टार्ट करेगा आप वहां पर बात कर लीजिए, लेकिन इसको रिन्यूअल करने के लिए आपको कॉलेज से ज़्यादा पूछने की आवश्यकता नहीं है। जा करके आप लोग वहां पर रिन्यूअल कर सकते हैं। वहां पर जो भी डाटा एडिट करने वाला ऑप्शन होगा, उसमें जो भी एडिटेबल ऑप्शन होगा, जो कुछ भी आपके लिए चेंज हुआ होगा जैसे आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट थे तो आप सेकेंड ईयर में पहुंच गए, तो वो ऑटोमेटिक सेकेंड ईयर ले ले रहा है कि आपको वहां पर एडिट करना पड़ेगा, उसको आप लोग देख लीजिएगा। वैसे कैफे वालों को सब कुछ पता होता है, उसमें कुछ डेटा ऐसे हैं जो एडिटेबल होंगे, मीन्स जब आप रिन्यूअल कर रहे होंगे अपने फॉर्म को तो उसमें कुछ चीज़ें एडिट होंगी, तो जो एडिट होंगी उनको आप एडिट कर दीजिए, जो नहीं करने लायक है उसको आपको करने की आवश्यकता भी नहीं है डियर स्टूडेंट्स, क्योंकि आपकी प्रीवियस ईयर स्कॉलरशिप आई थी तो इस बार भी आपकी स्कॉलरशिप आएगी। ठीक है, अब हम बात करते हैं ऐसे स्टूडेंट्स की जिनकी प्रीवियस ईयर स्कॉलरशिप नहीं आई थी किसी भी कारण से, तो उन्हें क्या करना चाहिए? क्या उन्हें न्यू रजिस्ट्रेशन करना चाहिए या उन्हें उसी फॉर्म को रिन्यूअल करना चाहिए? तो डियर स्टूडेंट्स आपको हम बताएं कि आप न्यू रजिस्ट्रेशन कर ही नहीं पाएंगे। अगर प्रीवियस ईयर आप लोगों ने फॉर्म अप्लाई किया था और किसी भी रीजन से, किसी भी कॉलर, किसी भी कारण से आपकी स्कॉलरशिप नहीं आई थी, तो ऐसा नहीं है कि आप न्यू रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे, आप नहीं कर पाएंगे। आपको उसी फॉर्म को रिन्यूअल करना होगा। न्यू रजिस्ट्रेशन आप कब कर पाएंगे? जब बीच में एक साल का गैप हो जाएगा तो अगले साल आप न्यू रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। अभी जैसे ही अपने डॉक्यूमेंट की डिटेल आप फिल, फिल करेंगे, वहां पे अपने आप बता देगा कि प्रीवियस ईयर आप, आपका स्कॉलरशिप फॉर्म भरा गया था, वो इस तरीके से जो है रिन्यूअल नहीं होगा, तो आ मतलब नया नहीं होगा। तो कुल मिलाकर के जो हमारे प्रीवियस ईयर के स्टूडेंट्स हैं जिनकी स्कॉलरशिप नहीं आई थी, उन्होंने क्या करना है, रिन्यूअल तो करना है, लेकिन अगर आपको ये पता है, अगर आपको ये पता है डियर स्टूडेंट्स की प्रीवियस ईयर किस कारण से हमारी स्कॉलरशिप नहीं आई थी, अकाउंट नंबर में फॉल्ट हो गई थी या गवर्नमेंट के पास फंड नहीं बचा था इसलिए आपकी स्कॉलरशिप नहीं आई, तो अगर गवर्नमेंट के पास फंड नहीं बचा था इसलिए आपकी स्कॉलरशिप नहीं आई तो, तो गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, अगली बार आपकी आएगी। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपके कुछ डॉक्यूमेंट्स ऐसे थे जो आपने वहां पर सही से फीड नहीं किए थे जिसके कारण आपकी स्कॉलरशिप नहीं आई, तो आप वहां पर कैफे पे उसको बताएंगे, अगर उसमें वो एडिट का ऑप्शन होगा तो आप उसको एडिट करा लीजिएगा, और अगर उसमें एडिट का ऑप्शन नहीं होगा तो अब की बार आप लोग स्कॉलरशिप के फॉर्म को गैप करके अगले साल आप लोग नए सिरे से उसको भरिएगा। नहीं तो क्या होगा कि अब अब की बार रिन्यूअल कर दोगे और उसमें जो फॉल्ट है वो कंटिन्यू हो जाएगी और इस वर्ष आपकी स्कॉलरशिप नहीं आएगी, फिर अगले साल भी आपकी स्कॉलरशिप नहीं आएगी, क्योंकि अगले साल भी आपको उसी को रिन्यूअल करना होगा। तो कहने का मतलब जो फर्स्ट ईयर में आप लोगों से फॉल्ट हुई थी, अगर वो सेकेंड ईयर में उसको सुधार किया जा सकता है तो आप उसको रिन्यूअल करिएगा, नहीं तो अब की बार आप फॉर्म फिलअप मत करिएगा। थर्ड ईयर में, थर्ड ईयर में जाकर के आप नए सिरे से अपना फॉर्म फिलअप कर दीजिएगा। अब कई सारे बच्चे ऐसे बोल रहे थे कि सर हम बीए में एडमिशन कर चुके हैं, ले चुके थे, जब मेरा पॉलिटेक्निक में हुआ तो उस सिचुएशन में क्या हुआ कि सर वहाँ पर हम ऑनलाइन वगैरह किए थे, जो कुछ भी ऐसा लोग बता रहे हैं, तमाम प्रकार की समस्याएं ऐसी आ रही हैं। तो उस समस्या में क्या है डियर स्टूडेंट्स, आप सिंपल से जान लीजिए कि अगर वहाँ आप रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं, ऑनलाइन आवेदन कर चुके हैं स्कॉलरशिप के लिए, वो यहाँ नहीं होगा। साल भर में एक ही बार होगा, आपको ऑनलाइन दोबारा वो नहीं होगा।
अगर आपने वहाँ किया था और यहाँ आप उसका लाभ लेना चाहते हैं, दोनों जगह आप उसका लाभ नहीं ले पाएंगे, एक ही जगह पर ले पाएंगे। अब उसके लिए अगर आप उस चेन को ब्रेक करना चाह रहे हैं तो बीच में आपको एक साल स्कॉलरशिप का फॉर्म फिलअप करना, ब्रेक करना पड़ेगा, तो नए सिरे से आपका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। नहीं तो आप जैसे ही अपने डॉक्यूमेंट का डिटेल डालेंगे वो अपना पुराना वाला उठा लेगा और वो बताएगा कि आपने वहाँ पर स्कॉलरशिप का फॉर्म फिलअप किया था। ऐसे स्टूडेंट्स जो प्रीवियस ईयर में ऐसा किए थे उनकी स्कॉलरशिप नहीं आई है, ये मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो ये डियर स्टूडेंट्स हमारी बात हो गई उन स्टूडेंट्स की जो हमारे थर्ड सेमेस्टर में है, अर्थात सेकेंड ईयर में है। अब हम बात करते हैं उन सारे स्टूडेंट्स की जो हमारे नए एडमिशन लिए हैं, जो हमारे फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं, उन्हें स्कॉलरशिप के लिए क्या करना चाहिए, उनका स्कॉलरशिप का फॉर्म कैसे फिलअप किया जाएगा, कब फिलअप किया जाएगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। तो डियर स्टूडेंट्स आपको ये तो पता ही होगा कि स्कॉलरशिप के फॉर्म को फिलअप करने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए। उसके लिए सिंपल सा आय प्रमाण पत्र चाहिए। अगर आप जात प्रमाण पत्र का दावा करते हैं, मीन्स ओबीसी या एससी कैटेगरी से हैं, तो आपको वो भी बनवाना पड़ेगा। निवास प्रमाण पत्र भी लगता है, क्योंकि उसमें बताया जाता है कि हम यूपी के ही निवासी हैं। क्योंकि अगर कोई स्टूडेंट है वो बाहर से, बिहार से यूपी में पढ़ रहा है, तो उसके लिए फॉर्म फिलअप करने की कंडीशन अलग होती है, उसको भी स्कॉलरशिप मिलने का चांस होता है। कई सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में कमेंट किए थे कि सर हम बिहार से, हमको स्कॉलरशिप मिलेगी या नहीं मिलेगी। जब आप स्कॉलरशिप का आवेदन करने जाएंगे तो वहाँ आपको बता बताएंगे आप कैफे पर, तो वहाँ एक ऑप्शन होता है, उसको खोल करके वहाँ से आपका फॉर्म वो फिलअप करेगा, अदर देन यूपी या अदर देन यूपी स्टेट। तो थोड़ा चांस कम होते हैं, पहले यूपी वालों को स्कॉलरशिप मिलेगी फिर आपको मिलेगी, लेकिन अगर गवर्नमेंट के खाते में पैसा है तो आपको भी मिल जाएगी। बात समझ में आ रही है? तो ये चीज़ आप लोग निश्चिंत रहिएगा। तो मैं आप लोगों से ये कह रहा था कि आप लोग क्या करेंगे, जो आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट्स है, आय जात निवास जिसकी आपको रिक्वायरमेंट है उसको आप लोग बनवा लेंगे। अगली चीज़ ये है कि अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं और आपको ईडब्ल्यूएस का आपने वो किया था, ईडब्ल्यूएस की छूट लेना चाहते हैं, तो ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट भी आप लोग बनवा लीजिएगा। कितनी वैलिडिटी होती है, कई सारे बच्चे पूछ रहे थे सर जितना ज़्यादा रिसेंटली होगा, जितना जल्दी का होगा उतना ही अच्छा होगा। बाकी आय प्रमाण पत्र पर तो ये लिखा होता है कि वो तीन साल वैलिड होता है, बाकी जाति और निवास पर नहीं लिखा होता है, आपके प्रमाण पत्र में लिखा होगा तो उसको आप समझिएगा। लेकिन नॉर्मली जितने भी ये ऑनलाइन वाले होते हैं वो तीन साल तक वैलिड माने जाते हैं। लेकिन अगर आपके पास टाइम है, आपने नया बनवा लिया तो नया वाला पे अप्लाई कर दीजिए। वैसे अब टाइम नहीं है नया बनवाने का, अब टाइम नहीं है नया बनवाने का, आपका फॉर्म छूट जाएगा। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स थे आपकी, बाकी जो एकेडमिक है डॉक्यूमेंट्स वो सब वहाँ पर लगेंगे। आपको कैफे पे जाकर के न्यू रजिस्ट्रेशन करवाना है, न्यू रजिस्ट्रेशन आपको करवाना है, वहाँ से जो कुछ भी डॉक्यूमेंट्स होगी उनकी पीडीएफ को फाइंड करना है, उसको कॉलेज में ले जाकर के सबमिट करना है। आप कॉलेज कब तक सबमिट करेगा, कब से सबमिट करना स्टार्ट करेगा, ये आपको कॉलेज से जाकर के कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा, अपने कॉलेज में जाकर के जानकारी लेनी पड़ेगी। बात समझ में आ रही है डियर स्टूडेंट्स? तो इस तरीके से आप स्कॉलरशिप का फॉर्म फिल करके उसका लाभ आप ले सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में हम अपने सभी के सभी स्टूडेंट्स से ये जानना चाहेंगे कि हमारे ऐसे कितने स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने स्कॉलरशिप का फॉर्म फिलअप कर दिया है, या आपके कॉलेज की तरफ से क्या अपडेट आ रही है, आपके यहाँ कब तक स्कॉलरशिप का फॉर्म जमा होगा, या कब से जमा होना स्टार्ट होगा, ये सारी चीज़ें आप लोग मुझे ज़रूर ज़रूर बताइएगा, जिससे मुझे एक अंदाज़ा लग जाएगा कि क्या कंडीशन इस समय पॉलिटेक्निक कॉलेजों में चल रही है, उसके हिसाब से मैं आप लोगों की हेल्प कर पाऊंगा और अदर स्टूडेंट भी उस कमेंट सेक्शन को देख करके अपना फ़ायदा उठा पाते हैं। बाकी डियर स्टूडेंट्स, अगर आपको इसके अतिरिक्त भी किसी प्रकार का कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, उसका रिस्पॉन्स मैं ज़रूर से ज़रूर दूंगा। बाकी डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ शाम को छः बजे और आठ बजे। तब तक के लिए शानदार रहिए और पढ़ते रहिए।